नमस्कार दोस्तों, Main Madhya Pradesh Bol Raha Hoon. कल आपने सुना वोरा शासन के समय चला कुर्सी का खेल। आज सुनिए पटवा शासन और तब की गुटबाजी कैसी थी। शब्द हैं माखनलाल चतुर्वेदी विश्वविद्यालय के पूर्व कुलपति दीपक तिवारी के। मार्च 1990 में जब भाजपा की सरकार बनी तब उसमें वे सभी नेता पहली बार विधायक बनकर आए जो आजकल madhya pradesh और छत्तीसगढ़ की राजनीति में भाजपा के शीर्ष पदों पर मौजूद हैं। शिवराज सिंह, कैलाश विजयवर्गीय, प्रहलाद पटेल, रामपाल सिंह, अनूप मिश्रा, जयंत मलैया, नरेंद्र सिंह तोमर, बृजमोहन अग्रवाल, प्रेम प्रकाश पांडे और डॉक्टर रमन सिंह उसी दौर के नेता हैं। मुख्यमंत्री के लिए जो विधायक दल की बैठक भोपाल के रविंद्र भवन में हुई, उसमें कैलाश जोशी भी उम्मीदवार थे, लेकिन हाईकमान ने सुंदरलाल पटवा के पक्ष में फैसला किया। अपने बलबूते पर भाजपा की सरकार 1956 के बाद पहली बार बनी थी। शपथ का स्थान पहली बार राजभवन के बाहर लाल परेड ग्राउंड पर तय किया गया। मंत्रिमंडल में जिन लोगों को शामिल किया गया उनमें बाबूलाल गौर एक थे। गौर ने उस समय शहरों के सौंदर्यीकरण के लिए जिस तरह से अतिक्रमणों को हटाया, उसके बाद उनका नाम बुलडोजर मंत्री पड़ गया। इस सरकार में भी आपसी मतभेद और मनमुटाव कम नहीं थे। कैलाश जोशी ने पटवा के मातहत काम करने से मना कर दिया और वे मंत्री नहीं बने। हालांकि आठ महीने बाद वे उसी सरकार में उद्योग मंत्री बन गए। उन दिनों पटवा और ठाकरे के साथ कैलाश सारंग की जोड़ी बहुत प्रसिद्ध हुआ करती थी। इनके खिलाफ प्यारेलाल खंडेलवाल और उन दिनों धीरे धीरे लोकप्रिय हो रही उमा भारती थी। भाजपा की सरकार अपने प्रसिद्ध नारे भाजपा का कहना साफ, हर किसान का कर्ज माफ पर चुनी गई थी। जब कर्ज माफी की बात नई सरकार के सामने खड़ी हुई तब पता चला कि सरकार के पास इतना पैसा है ही नहीं। जद्दोजहद के बाद कांग्रेस की केंद्र सरकार ने तब 640 करोड़ की कर्ज माफी की राशि की अनुमति नाबार्ड और रिजर्व बैंक के माध्यम से प्रदेश सरकार को दी। अगले ही साल लोकसभा में चुनाव हुए। अटल बिहारी वाजपेयी लखनऊ के साथ विदिशा से भी चुनाव लड़े और दोनों जगह से जीते। बाद में उन्होंने लखनऊ की सीट अपने पास रखी और विदिशा छोड़ दी। विदिशा से शिवराज सिंह को प्रत्याशी बनाया गया, जो तब बुधनी से विधायक थे। शिवराज सिंह लोकसभा का चुनाव विदिशा से जीत गए और उसके बाद लगातार 2005 तक वहां से सांसद रहे। इस बीच कुछ नए राज्य मंत्रियों के पास साल भर तक जब कोई महत्वपूर्ण फाइल नहीं पहुंची तो उनका सरकार से मोहभंग होने लगा। इन परिस्थितियों में एक दिन सुंदरलाल पटवा के विरुद्ध 36 युवा विधायकों की एक बैठक होटल पलाश में होना तय हुआ। अगले दिन जब रात को बैठक शुरू हुई, उसमें मात्र 16 विधायक ही पहुंचे। उनको भी तब बहुत विचित्र स्थिति का सामना करना पड़ा जब मुख्यमंत्री पटवा स्वयं वहां पहुंच गए। बाद में पता चला कि उन 36 में से ही किसी विधायक ने इस मीटिंग की खबर लीक कर दी थी। पटवा ने अपने समय सख्त प्रशासन के अलावा गुंडों के खिलाफ अभियान छेड़ा, लेकिन प्रदेश में सरकारी स्तर पर लॉटरी का संचालन करके काफी विवादास्पद भी रहे।
उन दिनों प्रदेश का हर युवा, यहाँ तक कि बच्चे भी लॉटरी के नशे की गिरफ्त में इस कदर आ गए कि कई परिवारों को आत्महत्या करना पड़ी। सुंदरलाल पटवा के सख्त प्रशासक और हठधर्मी स्वभाव के कारण बहुत से भाजपा नेता और कार्यकर्ता सरकार से नाराज रहने लगे। सरकार बनने के लगभग दो साल बाद छत्तीसगढ़ के नेता वीरेंद्र पांडे ने इकहत्तर विधायकों के हस्ताक्षर कर पटवा के अधिनायकवादी रवैये का विरोध किया। भाजपा की गुटबाजी आने वाले सालों में इतनी विकराल हो गई कि एक समय कैलाश जोशी को मध्य प्रदेश से हटाकर राष्ट्रीय स्तर पर किसान मोर्चा का अध्यक्ष बनाया गया। कुशाभाऊ ठाकरे को मध्य प्रदेश संगठन से हटाकर दिल्ली ले जाया गया। प्यारेलाल खंडेलवाल को हरियाणा भेज दिया गया। इस बीच राम मंदिर का आंदोलन जोर पकड़ रहा था। वो युग अटल बिहारी वाजपेयी और लाल कृष्ण आडवाणी का युग था। इस आंदोलन में उमा भारती जैसे नेताओं को भाजपा के राष्ट्रीय पटल पर महत्वपूर्ण नेता के तौर पर स्थापित किया। राम मंदिर आंदोलन के चलते 6 दिसंबर उन्नीस को जब बाबरी मस्जिद का विध्वंस हुआ, तब कई राज्यों में दंगे भड़क गए। इन दंगों में सबसे खतरनाक स्थिति भोपाल की रही। जब दंगे बेकाबू हो गए और राज्य सरकार उन्हें संभालने में बेबस नजर आने लगी तो केंद्र ने सुंदरलाल पटवा की सरकार को भंग कर राष्ट्रपति शासन लगा दिया। मध्य प्रदेश में राष्ट्रपति शासन सबसे लंबे कार्यकाल का रहा, जिसने फिर से एक बार कांग्रेस को अपनी जड़ें मजबूत करने का मौका दे दिया। राष्ट्रपति शासन के दौरान कैसे उभरा कांग्रेस का नया नेतृत्व, सुनिए कल तेरहवें भाग में।